करबो लड़बो जीतबो रे, करबो लड़बो रे, जीतबो रे, जीतबो रे। क्या ये playing 11 Kolkata Knight Riders की जीत पाएगी IPL इस बार? जानिए इस वीडियो में। हेलो गाइस, मैं हूं आपका होस्ट ऋषभ और आप सभी का स्वागत है स्पोर्ट्स गीक में। तो आज हम बात करने वाले हैं Kolkata Knight Riders के Playing 11 के बारे में। क्या Playing 11 होगी Kolkata Knight Riders की और क्या ये Playing 11 कंटेंडर है इस साल के IPL की, हम जानेंगे इस वीडियो में। मगर उससे पहले अगर आपने स्पोर्ट्स गीक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करिए और फिर बेल आइकन पर क्लिक करिए, जिससे आपको फ्यूचर के सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बिना वक्त ज़ाया करते हुए Playing 11 की ओर बढ़ते हैं। इस बार का IPL सीजन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सारी IPL टीम्स की Playing 11 बहुत ही स्ट्रांग लग रही है। ये मेरी फिफ्थ टीम है जिसकी मैं Playing 11 बनाने जा रहा हूं आज। बाकी की चार टीम्स की Playing 11 मैं ऑलरेडी बना चुका हूं और चारों ही Playing 11 बहुत ही अच्छी लग रही थी। अब हम बात करेंगे Kolkata Knight Riders की Playing 11 के बारे में आज। ये Playing 11 एक्चुअली बहुत ज़्यादा अच्छी है। पहले तो मुझे लगा उतनी अच्छी Playing 11 नहीं है Kolkata Knight Riders के पास, मगर जब ये Playing 11 बनाई तब देखा कि इनके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं और ऑलरेडी उनकी Playing 11 बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। टॉम बेंटन और लॉकी फर्ग्यूसन जैसे प्लेयर्स को बेंच करना पड़ सकता है KKR को इस सीजन में। तो हम शुरुआत करेंगे ओपनर्स के साथ। ओपनर्स होंगे Sunil Narine और राहुल त्रिपाठी। दोनों ही प्लेयर्स बहुत ही धुआंधार ओपनिंग करते हैं, खास करके Sunil Narine जो कि देखते नहीं है कि कहाँ बॉल मारनी है और बस मार देते हैं। अच्छे अच्छे बॉलर्स को Sunil Narine ने धूल चटाई है और इस बार के IPL सीजन में भी हमको ये देखने को मिल सकता है। Sunil Narine ने पिछले IPL सीजन में 12 मैचेस में 143 रन्स बनाकर 10 विकेट्स पिक करे थे। अच्छी परफॉर्मेंस रही थी Sunil Narine की बॉलिंग डिपार्टमेंट में, मगर बैटिंग में और ज़्यादा उम्मीद है उनसे इस बार, क्योंकि जैसे वो खेले हैं सीपीएल में तो इस बार उम्मीदें थोड़ी बढ़ जाती हैं Sunil Narine से। अब हम बात करेंगे राहुल त्रिपाठी की। राहुल त्रिपाठी की जगह हमको Shubman Gill भी नज़र आ सकते हैं ओपनिंग में, मगर देखते हुए कि राहुल त्रिपाठी को राजस्थान रॉयल्स ने उतना अपॉर्चुनिटी नहीं दी थी और जब भी उन्होंने राहुल त्रिपाठी को नीचे खिलाया था तब वो परफॉर्म नहीं कर पाए थे और जब उनको ओपनिंग खिलाया गया तब उन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया था। पिछले IPL सीजन में राहुल ने एट मैचेस में 141 रन्स बनाए थे। उतनी खास परफॉर्मेंस नहीं रही थी क्योंकि कोई फिक्स्ड पोजीशन नहीं थी राहुल त्रिपाठी की। कभी वो ओपनिंग में आ जाते थे और कभी उनको डाउन दी ऑर्डर खिला दिया जाता था। तो ये देखते हुए कि उनको उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली हैं, मुझे लगता है कि इस बार KKR उनको अपॉर्चुनिटी देगी और वो इस अपॉर्चुनिटी का खूब फ़ायदा उठाने वाले हैं। तो ये दोनों होंगे KKR के ओपनर्स इस IPL सीजन में। अब हम बात करेंगे Kolkata Knight Riders के मिडिल ऑर्डर के बारे में। बड़ा ही लाजवाब मिडिल ऑर्डर है KKR के पास इस बार। Shubman Gill आपको स्टेबिलिटी दिला देंगे और फिर Eoin Morgan, Dinesh Karthik, nitish rana, ये तीन प्लेयर्स तो ऐसी धुआंधार बैटिंग करते हैं कि किसी भी स्कोर को छोटा दिखा सकते हैं। ऑल्सो Eoin Morgan के आने से ये टीम और स्ट्रांग लग रही है क्योंकि वो कैप्टेंसी करते हैं इंग्लैंड की, तो उनको पता है कि किस तरीके से टीम को मैनेज करना है। तो Dinesh Karthik को इस बार थोड़ी हेल्प मिलने वाली है Eoin Morgan की तरफ से। हम शुरुआत करेंगे Shubman Gill से। Shubman Gill हमको ओपनिंग में भी नजर आ सकते हैं, मगर मेरे हिसाब से राहुल त्रिपाठी को ओपनर के तौर पे खिलाना चाहिए और Shubman Gill को वन डाउन खिलाना चाहिए। पिछले सीजन में Shubman Gill ने 14 मैचेस में 296 रन बनाए थे। ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी Shubman Gill की ओर से, मगर इस बार उनको और अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा अगर Kolkata Knight Riders को प्लेऑफ्स तक पहुंचाना है और IPL जिताना है। तो Shubman Gill पर इस बार बहुत ज़्यादा प्रेशर होने वाला है क्योंकि मिडिल ऑर्डर को संभालने की सारी जिम्मेदारी उन पर होगी, क्योंकि वो एक ऐसे बैट्समैन है जो एक ओर से खेल सकते हैं और बाकी nitish rana, Eoin Morgan और Dinesh Karthik दूसरी साइड पर आकर अपनी धुआंधार बैटिंग कर सकते हैं। तो Shubman Gill पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर होने वाला है। अब हम बात करेंगे nitish rana की। nitish rana पिछले IPL सीजन में उतना खास तो नहीं खेले थे, मगर उनकी जो बैटिंग है हमने हमेशा देखी है कि जब भी वो मूड में आते हैं तो कोई भी टीम उनके सामने टिक नहीं पाती है। nitish rana ने पिछले IPL सीजन में 14 मैचेस में 344 रन्स बनाए थे। अच्छी परफॉर्मेंस थी, मगर nitish rana की तरफ से मुझे और ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि जिस तरीके की वो बैटिंग करते हैं वो ज़रूर ही ज़्यादा रन बना सकते हैं। बस थोड़ा अपने शॉट पर कंट्रोल रखें, ध्यान रखें कि कब कौन सा शॉट खेलना है और वो ज़रूर लंबी पारी खेल सकते हैं इस IPL सीजन में। अब हम बात करेंगे Dinesh Karthik के बारे में। Dinesh Karthik पिछले IPL सीजन में उतना खास तो परफॉर्म नहीं कर पाए थे और टीम को भी ऑलमोस्ट प्लेऑफ्स तक पहुंचा दिया था उन्होंने। पॉइंट्स सेम थे एसआरएच और KKR के पिछले IPL सीजन में 12 पॉइंट्स, मगर एसआरएच का run rate बेटर था तो एसआरएच प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई कर गई और KKR नहीं कर पाई। मगर इस बार चांसेस KKR के बहुत अच्छे लग रहे हैं क्योंकि टीम बड़ी ही लाजवाब है। पिछले IPL सीजन में Dinesh Karthik ने 14 मैचेस में 253 रन बनाए थे। बहुत ही खराब परफॉर्मेंस रही थी अगर हम देखें Dinesh Karthik की।
मतलब इनसे आप उम्मीद रखते हो कि एटलीस्ट नीचे आकर 400 रन तो बना दें अराउंड 12 टू 14 मैचेस में। तो इस बार वही उम्मीद रहेगी, अगर 400 के पार पहुंच जाते हैं Dinesh Karthik इस बार तो Kolkata Knight Riders का मिडिल ऑर्डर काम तो कर सकता है इस IPL सीजन में। अब हम बात करेंगे Eoin Morgan के बारे में। मॉर्गन को इस बार Kolkata Knight Riders ने खरीदा है और मॉर्गन इस टीम में एक्सपीरियंस भी लाते हैं और बैटिंग में भी एक आपको बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है, क्योंकि मॉर्गन इतनी अच्छी बैटिंग करते हैं मिडिल ऑर्डर में और उनकी बैटिंग हमेशा ही धुआंधार रहती है, वो स्लो खेलने वालों में से नहीं है। तो मॉर्गन इस टीम में बहुत ही अच्छी तरीके से फिट हो रहे हैं। लास्ट टाइम मॉर्गन ने IPL खेला था 2017 में, तब उन्होंने फोर मैचेस में 65 रन्स बनाए थे। बहुत ही नॉर्मल परफॉर्मेंस रही थी अगर हम देखें, केवल चार मैच खेलने को मिले थे, मगर इस बार मुझे उम्मीद है कि वो 10 से ज़्यादा मैच खेलेंगे और रन भी 400 के तो ऊपर बनाना चाहिए जिस हिसाब की उनकी फॉर्म है अभी। अभी उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है, तो मुझे Eoin Morgan से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि वो मोमेंटम में है, वो ऑलरेडी मैचेस खेल चुके हैं तो उन्हें पता है कि कैसी कंडीशंस हैं और नई कंडीशंस को ऑलरेडी अडेप्ट कर चुके हैं। तो यहाँ पे Eoin Morgan का फ़ायदा ज़रूर होगा Kolkata Knight Riders को। तो ये चार होंगे Kolkata Knight Riders के मिडिल ऑर्डर बैट्समैन। अब हम बात करने वाले हैं Kolkata Knight Riders के ऑलराउंडर्स के बारे में। एक ऑलराउंडर ऑलरेडी इस टीम में आ चुके हैं और वो हैं Sunil Narine, जो कि ओपन करने वाले हैं। अब बाकी बचे दो ऑलराउंडर्स। कौन से दो ऑलराउंडर्स हैं? Andre Russell और Pat Cummins. Pat Cummins को इस बार KKR ने 15.5 करोड़ में खरीदा था। वो सबसे महंगे बिकने वाले प्लेयर हैं इस IPL सीजन में, तो KKR को उनसे उम्मीद तो बहुत ज़्यादा होने वाली है और उन पे प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि उनको अपनी प्राइस जो 15.5 करोड़ है वो जस्टिफाई करनी पड़ेगी कि क्यों उनने KKR ने उनको इतना महंगा खरीदा। अब हम बात करेंगे Andre Russell के बारे में। Andre Russell पिछले IPL सीजन में KKR के बेस्ट प्लेयर थे। पिछले सीजन में Andre Russell ने 14 मैचेस में 510 रन्स बनाकर 11 विकेट्स लिए थे। बड़ी ही शानदार परफॉर्मेंस रही थी Andre Russell की और वो हमेशा डेथ ओवर वाले जो मैचेस थे उनमें अपनी टीम को क्लोज ले जाकर कभी-कभी तो उन्होंने जिताया भी है। तो बहुत ही क्रूशियल प्लेयर हैं यहाँ पर KKR के लिए और अभी कैरेबियन प्रीमियर लीग भी खेल के आ रहे हैं, तो वो ऑलरेडी मोमेंटम सेट है उनका जिसमें वो खेलना चाहते हैं। तो उम्मीद तो बहुत है इस बार रसेल से, और रसेल को इस बार एटलीस्ट 10 विकेट से ज़्यादा लेने चाहिए एंड 500 रन से ज़्यादा बनाने चाहिए, तभी जाकर KKR playoffs के लिए क्वालिफाई करने लायक होगी। अब हम बात करेंगे Pat Cummins के बारे में। Pat Cummins ने लास्ट टाइम IPL खेला था 2017 में, तब से अब तक उनकी परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा सुधार आया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस हो गई है Pat Cummins की। बहुत अच्छे बॉलर भी हैं और बैट्समैन भी। पिछले वर्ल्ड कप में हमने देखा वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट जब ऑस्ट्रेलिया स्ट्रगल कर रही थी तब Pat Cummins ने आकर उनको हेल्प करा था, बहुत अच्छे रन बनाए थे, 70 रन्स के ऊपर बनाए थे। तो Pat Cummins यहाँ पर क्रूशियल हैं क्योंकि वो नीचे आकर थोड़े बहुत रन बना सकते हैं, हार्ड हिटिंग कर सकते हैं और बॉलिंग में तो वो आपको स्टार्टिंग ओवर्स हो या डेथ ओवर्स हो आपको विकेट दिला ही सकते हैं। लास्ट टाइम जब Pat Cummins ने IPL खेला था तब उन्होंने 12 मैचेस में 77 रन्स बनाकर 15 विकेट्स पिक करे थे। बॉलिंग डिपार्टमेंट में तो बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी, बैटिंग में इस बार मुझे उम्मीद है कि थोड़ी तो अच्छी हो जाएगी, 77 रन से तो ज़्यादा रन बना लेंगे, मगर विकेट टेकिंग बॉलर हैं और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है KKR के लिए। तो ये दोनों होंगे KKR के ऑलराउंडर इस IPL सीजन में। अब हम बात करेंगे Kolkata Knight Riders के फास्ट बॉलर्स के बारे में। दो यंग टैलेंटेड फास्ट बॉलर्स हैं KKR के पास इस बार और दोनों ही बॉलर्स अपना नाम बनाना चाहते हैं cricket जगत में, और इससे अच्छा प्लेटफॉर्म क्या ही हो सकता है अपना नाम बनाने के लिए। IPL का प्लेटफॉर्म है और KKR के साथ अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है दोनों प्लेयर्स को। हम शुरुआत करते हैं Kamlesh Nagarkoti की तरफ से। तो Kamlesh Nagarkoti को KKR ने 2018 में साइन किया था, मगर उस सीजन उनको इंजरी थी तो वो नहीं खेल पाए और सेम इशू हुआ 2019 में जब उनको बैक इशू हुआ और पूरा सीजन उनको नहीं खिलाया गया, मगर इस बार वो फिट हैं और हमको नज़र आ सकते हैं KKR की तरफ से। अगर Dinesh Karthik और KKR एक और स्पिन ऑप्शन खिलाना चाहती है तो Kamlesh Nagarkoti की जगह एम सिद्धार्थ को भी खिला सकते हैं, मगर मेरे हिसाब से कमलेश को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए क्योंकि वो फास्ट बॉलर हैं और फील्डिंग भी अच्छी कर लेते हैं और लिस्ट ए cricket में भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस की है उन्होंने। लिस्ट ए cricket में कमलेश ने 9 मैचेस में 11 विकेट्स लिए थे, तो डोमेस्टिक में तो अच्छी परफॉर्मेंस रही है और अभी तक इंजरी के चलते उनको उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाई हैं। बहुत ही अच्छी पेस है उनके पास, तो मुझे उम्मीद है कि इस बार IPL सीजन में वो KKR की मदद ज़रूर करेंगे। दूसरे फास्ट बॉलर KKR के जो हैं वो हैं Prasidh Krishna. Prasidh Krishna पिछले IPL सीजन में तो उतने खास नहीं रहे थे, 2018 में ज़रूर उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी और जिसके कारण उनको पिछले IPL सीजन में KKR ने अपॉर्चुनिटी दी थी, मगर उतना इंप्रेस नहीं कर पाए वो पिछले IPL सीजन में। पिछले IPL सीजन में प्रसिद्ध ने 11 मैचेस में 4 विकेट्स पिक करे थे। बहुत ही खराब परफॉर्मेंस थी prasidh krishna की पिछले IPL सीजन में। उनसे उम्मीद बहुत थी मगर वो उम्मीद पर खड़े नहीं हो पाए। मगर इस बार फिर से उनको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है और मुझे लगता है कि इस बार अगर वो फिर से फेल हो जाते हैं तो उनका IPL का करियर थोड़ा संकट में आ सकता है। तो ये दोनों होंगे फास्ट बॉलर्स KKR के। अब हम बात करेंगे इस Playing XI के आखिरी प्लेयर के बारे में जो कि स्पिनर हैं। हम बात कर रहे हैं कुलदीप यादव की। कुलदीप यादव बहुत ही अच्छे बॉलर हैं और उन्होंने वक्त वक्त पर इंडिया टीम की मदद भी करी है और KKR के लिए भी अच्छा परफॉर्म किया है। मगर पिछले IPL सीजन में उनका सीजन थोड़ा डगमगा सा गया था, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम से जूझ रहे थे वो पिछले IPL सीजन में और वो उनकी बॉलिंग में भी नज़र आया। पिछले IPL सीजन में कुलदीप यादव ने 9 मैचेस में केवल 4 विकेट्स लिए थे। केवल 4 विकेट कुलदीप यादव के नाम थे पिछले IPL सीजन में। अगर हम कंपेयर करें उनकी ये परफॉर्मेंस पिछले IPL सीजन से तो बहुत ही खराब परफॉर्मेंस रही थी और वो out of form, out of touch भी दिख रहे थे, माइंड भी उनका एक जगह पर स्थिर नहीं था। मगर अब सिचुएशन बेटर हो गई है और मुझे उम्मीद है कि इस बार यूएई के टर्निंग पिचेस पर कुलदीप यादव का जलवा जरूर देखने को मिलेगा। तो ये होगी playing 11 Kolkata Knight Riders की। तो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको लगता है कि मैंने Playing XI में किसी प्लेयर को मिस कर दिया है और आप उस प्लेयर को किसी और प्लेयर से रिप्लेस करना चाहते हैं कोलकाता की Playing XI में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने स्पोर्ट्स गीक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए। और अगर आप ये वीडियो Instagram या Facebook पर देख रहे हैं तो फॉलो करिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को और शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। मैं जल्दी वापस आऊंगा अपने नए वीडियो के साथ। तब तक घर पर रहिए और स्पोर्ट्स गीक देखते रहिए।